नमस्कार दोस्तों and welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब मज़े में होंगे, अच्छे होंगे। और आज हम पढ़ने वाले हैं CBSE class टेंथ का मैथ्स का chapter pair of linear equations in two variables. और आज हम स्टार्ट करेंगे Exercise 3.6। ये जो Exercise है इसके अंदर आपके लिए कोई इंट्रोडक्शन है नहीं, क्योंकि इसका जो इंट्रोडक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। उसको आप सीधे यहाँ पे Exercise के क्वेश्चन से समझ सकते हैं। और उसके अंदर एक ही बात है, वो ये है कि यहाँ पे आपको जो इक्वेशंस होंगी वो आपको लीनियर इक्वेशन के जनरल फॉर्म में, यानी कि आपका जो लीनियर इक्वेशन का जनरल फॉर्म होता है a x plus b y plus c is equals to zero. ये आपके पास क्या है? ये आपके पास जनरल फॉर्म होती है लीनियर इक्वेशन की। अब आपको करना क्या है कि Exercise 3.6 के अंदर क्या इंट्रोडक्शन है कि आपको जो लीनियर इक्वेशंस होंगे, यानी आपको क्या करना है, उनको बनाना पड़ेगा। आपको जो लीनियर इक्वेशन है उनको बनाना पड़ेगा। कैसे बनाओगे? आपको जो इक्वेशंस प्रोवाइडेड होंगी वो एक जरूरी नहीं है कि वो लीनियर इक्वेशन के फॉर्म में हो, यानी कि वो लीनियर इक्वेशन के फॉर्म में नहीं होंगे। और आपको क्या करना है, उनको जनरल इक्वेशन जो होती है हमारी a x plus b y plus c is equals to zero, यानी आपको जो इक्वेशन प्रोवाइडेड है आपको उनको रिड्यूस करना है और क्या करना है, उनको लीनियर इक्वेशन बनाना है। सो बेसिकली ये है आपका इंट्रोडक्शन ऑफ Exercise 3.6। अब इसका क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। Solve the following pairs of equations by reducing them to a pair of linear equations. क्या बोला है आपको? आपको सॉल्व करना है जो नीचे आपको पेयर गिवन है इक्वेशंस का। ठीक है जी, हम सॉल्व कर देंगे by reducing them to a pair of linear equations. ये भी यहाँ पे फंडा क्या आता है कि जो आपको इक्वेशंस गिवन है वो तो लीनियर इक्वेशंस है ही नहीं, और चैप्टर हम पढ़ रहे हैं linear equation in two variables का पेयर है ना। तो अब आपको करना क्या पड़ेगा कि ये जो आपको following pair of equations given है आपको इनको रिड्यूस करना है, यानी आपको इनको घटाना है या एक तरीके से यहाँ पे क्या लो इस क्वेश्चन के अंदर कन्वर्ट करना है। आपको जो following pair of equations given है आपको उनको कन्वर्ट करना है। किसमें कन्वर्ट करोगे? पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस। जब ये लीनियर इक्वेशन बन जाएगी उसके बाद कोई भी अलजेब्रिक मेथड सब्स्टिट्यूशन लगा लो या अलजेब्रिक जो हमारे पास जो मेथड होता है एलिमिनेशन हो गया, जो आपने अलजेब्रिक मेथड सीखे थे उनमें से कोई भी मेथड लगा लो और बाद में हम इनको सॉल्व कर देंगे। सॉल्व करने का मतलब क्या है कि इनके वेरिएबल्स की वैल्यू निकालनी है। तो यानी कि यहाँ पे वेरिएबल्स एक्स और वाई है, तो एक्स और वाई की वैल्यू को करेंगे हम कि हमने लीनियर इक्वेशन को सॉल्व कर दिया जब एक्स और वाई की वैल्यू पता चल जाएगी। ठीक है जी, तो अच्छा जी, हमने इंट्रोडक्शन भी थोड़ा सा समझ लिया है, क्वेश्चन भी पढ़ लिया है। अब इसका फर्स्ट पार्ट कर लेते हैं। तो जी इसका फर्स्ट पार्ट देखिए, यहाँ पे आपको क्या गिवन है, one upon two x plus one upon three y is equals to two. ये आपकी है पहली इक्वेशन, क्या ये फर्स्ट इक्वेशन है। और आपको सेकंड इक्वेशन गिवन है one upon three x plus one upon two y is equals to thirteen upon six. ये क्या है, सेकंड इक्वेशन है।
इसका आंसर देखते हैं। अब आपको करना क्या है कि आप देख सकते हैं दोनों इक्वेशन इस फॉर्म में नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है है ना? अब करना क्या पड़ेगा, इनको इनके अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा, बहुत ही ईजी है। देखो मैं बताती हूँ कैसे करना है। देखो ये जो फ़र्स्ट इक्वेशन है इसको ऐसे लिख सकते हैं, one upon two into one upon x plus one upon three into one upon y is equals to two. ऐसे लिख सकते हैं ना इसको, वन अपॉन जो टू एक्स है उसको लिख सकते हैं one upon two into one upon x, क्योंकि वन इंटू वन हो जाएगा वन और टू एक्स का मतलब हो गया टू इंटू एक्स, ठीक है? तो हमने क्या किया, हमने इसको ऐसे लिख दिया, ये फ़र्स्ट इक्वेशन थी। अब जी आपको क्या करना है, सेकंड इक्वेशन को भी ऐसे लिख देना है, तो ये हो जाएगा second equation one into three into में वन डिवाइड में थ्री इंटू में वन अपॉन एक्स, एक्स को ठीक से लिख देती हूँ, प्लस में वन अपॉन टू इंटू में one upon y is equals to thirteen upon six, ठीक है। फ़र्स्ट इक्वेशन को भी लिख दिया ऐसे, सेकंड को भी लिख दिया। अब करना है क्या है कि जो फ़र्स्ट और सेकंड इक्वेशन है इनके अंदर आपको क्या करना है, ये जो वेरिएबल वाली टर्म्स है, क्या क्या है वेरिएबल वाली टर्म, वन अपॉन एक्स और वन अपॉन वाई है। आपको क्या करना है, इनकी जगह कोई भी एक अल्फाबेट रख देना है, यानी कि अल्फाबेट यहाँ पे रखा जाएगा, ठीक है। मान लेते हैं कि हम let one upon x is equals to and one upon y is equals to, चाहे वन अपॉन एक्स की जगह ए रख लो, बी रख लो, सी रख लो, डी रख लो, कुछ भी रख लो, से लेके जेड तक, ठीक है। अब आपको करना क्या है कि जी यहाँ पे कोई भी वैल्यू आप पुट कर सकते हैं, कोई भी अल्फाबेट पुट कर सकते हैं। यहाँ पे वन अपॉन एक्स की जगह हम you put कर देंगे, वन अपॉन वाई की जगह we put कर देंगे, कर देते हैं, ये हो जाएगा। ये जो पहली इक्वेशन है ना, यहाँ से क्या आएगा, यहाँ लिख दो, ये हो जाएगा वन अपॉन टू इंटू में you plus में वन अपॉन थ्री इंटू में v is equals to two. ये आपके पास एक नई इक्वेशन आ गई, थर्ड इक्वेशन। इसको थोड़ा सा हम क्या करेंगे, अच्छा करेंगे, यानी कि क्या करेंगे, एक बढ़िया सुंदर सी एक लीनियर इक्वेशन बनाएँगे। वो कैसे बनाएँगे, देखो ये क्या है हमारे पास, u upon two plus में v upon three is equals to two है। क्या करो, यहाँ पे जो वैल्यू है, यानी जो लेफ्ट हैंड साइड यानी कि L H S side value है, यहाँ पे क्या करो, एलसीएम ले लो, तो ये हो जाएगा थ्री you plus में टू we divide में six is equals to two. यहाँ पे जो सिक्स है वो क्या है, डिवाइड में टू की साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, इंटू हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा थ्री you plus में two v is equals to two into में सिक्स हो जाएगा आपके पास ट्वेल्व। ये क्या आ गया आपके थर्ड इक्वेशन आ गई। इसको मैंने थर्ड इक्वेशन का नाम इसलिए दिया है क्योंकि ये जो ऑलरेडी हमारे पास थर्ड इक्वेशन यहाँ पे आई थी, हमने इसको चेंज करके यानी उसकी वैल्यूज को थोड़ा इधर उधर करके अच्छा सा बना के, खूबसूरत सा बना के यहाँ पे प्रस्तुत किया है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये जो सेकंड इक्वेशन थी हमारे पास, ठीक है, इसके अंदर भी आपको क्या करना है, वन अपॉन एक्स की जगह you put करना है, वन अपॉन वाई की जगह we put करना है। तो कर देते हैं, यहाँ से आपके पास फोर्थ इक्वेशन आ जाएगी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन अपॉन थ्री इंटू में वन अपॉन एक्स की जगह हो जाएगा you plus में वन अपॉन टू इंटू में हो जाएगा v is equals to thirteen upon में सिक्स। ये क्या आ गया आपके पास फोर्थ इक्वेशन आ गई। इसको भी थोड़ा खूबसूरत बना लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा you upon three plus में v upon two is equals to thirteen upon six. यहाँ पे भी जो एल एच एस साइड है, इस साइड क्या करो, एलसीएम ले लो, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा टू you plus में थ्री we divide में six is equals to thirteen upon में सिक्स। सिक्स से सिक्स कैंसिल हो गया, यानी आपके पास इक्वेशन क्या आएगी, टू you plus में Three v is equals to thirteen ये आ गया आपके पास फोर्थ इक्वेशन ये क्या है आपके पास एक निखरा हुआ, एक खूबसूरत सा, प्यारा सा रूप आ गया है। कौन कौन सा रूप आया? एक थर्ड इक्वेशन आ गई, फोर्थ इक्वेशन आ गई। दोनों ही इक्वेशन क्या है? लीनियर इक्वेशन बन चुकी हैं, दोनों का यूज़ करेंगे, कोई भी अलजेब्रिक मेथड लगाएँगे और यहाँ पे यू और वी की वैल्यू फाइंड करेंगे। अगर आपको याद हो, आपको मकसद याद हो हमारे इसको सॉल्व करने का, इस पहले पार्ट को या कह लो इस क्वेश्चन को क्या बोला था कि सॉल्व करनी है इक्वेशन फॉलोइंग लीनियर इक्वेशन और फॉलोइंग लीनियर इक्वेशन जो हमें प्रोवाइडेड थी, उसके अंदर वेरिएबल थे एक्स और वाई यानी कि जब तक हमें एक्स और वाई की वैल्यू नहीं मिलेगी, हम नहीं कह सकते कि हमने इक्वेशंस को सॉल्व किया है। और यहाँ पे तो हम यू और वी की वैल्यू फाइंड कर रहे हैं। आपको करना क्या है? यू और वी की वैल्यू फाइंड करनी है। उसके बाद देखो, मैं दिखाती हूँ आपको वापस एक बार। यहाँ पे अगर आपको u की वैल्यू पता चल जाएगी, यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी, v की वैल्यू पता चल जाएगी तो y की वैल्यू आ जाएगी। तो एग्जैक्टली हम कर क्या रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, x और y की वैल्यू फाइंड करेंगे u और v की मदद से। तो समझ आ गया हमें क्या करना है, तो आगे सॉल्व कर लेते हैं थर्ड और फोर्थ इक्वेशन को। तो मैंने यहाँ पे थर्ड और फोर्थ इक्वेशन दोनों लिख दी हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कोई भी मेथड यूज करना है, हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम यूज करेंगे सब्सटीट्यूशन मेथड। उसके लिए हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर थ्री से u या फिर v की वैल्यू को फाइंड आउट कर लो, जो वैल्यू आएगी उसको फोर्थ इक्वेशन के अंदर पुट कर देना। तो यहाँ लिख देती हूँ from equation number third. Equation number three से अगर आप u की वैल्यू फाइंड करेंगे तो क्या आएगी, देखो ये हो जाएगा three u is equals to twelve इस साइड है, टू वी उस साइड जाएगा तो माइनस में टू वी, तो यहाँ से u की वैल्यू कितनी आएगी, ट्वेल्व माइनस में टू वी डिवाइड में थ्री, ये आपके पास क्या आ गई, u की वैल्यू आ गई। अब क्या करेंगे, इसको हम फोर्थ इक्वेशन के अंदर पुट कर देंगे, तो यहाँ लिख देते हैं put u is equals to twelve minus two v divide में three in equation number four, ठीक है। इक्वेशन नंबर फोर के अंदर u की जगह आपको twelve minus two v divide में थ्री पुट करना है, तो ये हो जाएगा टू इंटू में u यानी कि टू इंटू में twelve minus two v divide में थ्री, और ये हो जाएगा प्लस में three v is equals to thirteen. यहाँ से क्या आएगा, यहाँ से आपके पास आएगी v की वैल्यू, क्या आएगी, v की वैल्यू आएगी, फिर उसको पुट कर देंगे और उसके बाद वहां से u की वैल्यू निकाल लेंगे। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू इंटू ट्वेल्व माइनस में टू वी प्लस में हो जाएगा नाइन वी डिवाइड में three is equals to thirteen. यहाँ पे क्या किया, एलसीएम ले लिया, ठीक है। मैं I hope कि आपको समझ आ रहा है। तो ये क्या हो जाएगा, देखो यहाँ से ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर माइनस में फोर वी प्लस में nine v is equals to three, उस साइड जाएगा थर्टीन की तरफ, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा थर्टी नाइन, ये वैल्यू आ गई। अब आपके पास अब ये हो जाएगा नाइन वी माइनस में फोर वी हो जाएगा फाइव वी और is equals to thirty nine, twenty four को इस साइड ले जाओ यानी कि माइनस में ट्वेंटी फोर। अब यहाँ से फाइव वी की वैल्यू कितनी आएगी, नाइन माइनस फोर हो जाएगा फाइव, थ्री माइनस टू हो जाएगा वन, यानी कि five v is equals to fifteen. V की वैल्यू आएगी फिफ्टीन डिवाइड में फाइव यानी कि आएगा थ्री, यानी यहाँ से आपके पास v की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री आ गई। अब आपको क्या करना है, इसको इक्वेशन नंबर थर्ड के अंदर पुट कर दो v की जगह और आपके पास u की वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ लिख देते हैं put v is equals to three In equation number third that is अब आपकी इक्वेशन नंबर थर्ड क्या है? थ्री you plus में two v is equals to twelve यहाँ पे v की जगह आपको क्या करना है? यहाँ पे आपको v की जगह थ्री पुट कर देना है और आपके पास u की वैल्यू आ जाएगी। तो ये हो जाएगा थ्री you plus में टू इंटू में v की जगह थ्री लिख दो इज इक्वल्स टू ट्वेल्व तो ये हो जाएगा three u is equals to ये हो जाएगा ट्वेल्व, यहाँ पे टू इंटू थ्री हो जाएगा सिक्स, यहाँ प्लस है उस साइड जाएगा तो नेगेटिव सिक्स, यानी three u is equals to हो जाएगा ट्वेल्व माइनस सिक्स हो जाएगा सिक्स, यानी कि three u is equals to six है तो आपके पास एक बार फिर लिख दिया है तो मैंने तो यू की वैल्यू आएगी सिक्स डिवाइड में थ्री यानी कि टू, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास यू की वैल्यू कितनी आ गई, टू आ गई। अब आपने यहाँ पे देखा, आपने जब इनको सॉल्व किया तब आपके पास क्या आ गई, v की वैल्यू थ्री आ गई और u की वैल्यू टू आ गई, तो यहाँ लिख देते हैं hence v is equals to three and u is equals to two. अब यहाँ पे आपको फाइंड क्या करना था, यहाँ पे आपको x और y फाइंड करना था, तो यहाँ लिख देते हैं but we have to find x and y। यहाँ पे आपको फाइंड क्या करना है, x और y फाइंड करना है, है ना। तो हमने किया क्या था, एक बार वापस से याद करो, यहाँ पे एक बार लाइन खींच देते हैं। हमने माना था कि u किसके इक्वल है, वन अपॉन एक्स के है, और हमने माना था कि हम क्या करेंगे, v को मानेंगे वन अपॉन वाई के इक्वल। अब यहाँ पे u की वैल्यू कितनी आई है, टू आई है, two is equals to one upon x, है ना। अब आपको करना क्या है कि यहाँ पे x को इस साइड ले जाओ तो ये हो जाएगा two x is equals to one, यानी x की वैल्यू कितनी आएगी वन अपॉन टू। यहाँ से x की वैल्यू कितनी आएगी, वन अपॉन टू आएगी। उसी तरह यहाँ पे v की वैल्यू कितनी है, three is equals to one upon y है, तो यहाँ से y की वैल्यू कितनी आएगी, वन अपॉन थ्री आएगी। तो ये क्या आपके पास फाइनल सॉल्यूशन है, x की वैल्यू वन अपॉन टू है, y की वैल्यू वन अपॉन थ्री। हम ये कर कैसे रहे, मैंने डायरेक्ट कैसे लिख दिया, three is equals to one upon ये है ना y। अब y उस साइड जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि three y is equals to one. अब यहाँ थ्री मल्टीप्लाई में हो गया, उस साइड जाएगा तो डिवाइड, यानी y is equals to one upon three. तो आपके पास जो फाइनल सॉल्यूशन आया है, यानी आपका जो सॉल्यूशन है, ये जो गिवन हमारे पास लीनियर इक्वेशन जो हमने बनाई है, उनका जो सॉल्यूशन है वो है x और y की वैल्यू, यानी x की वैल्यू वन अपॉन टू और y की वैल्यू वन अपॉन थ्री, ठीक है। तो आई होप कि आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे, ठीक है, तब।